कर्नाटक चुनाव में कांग्रेस के नेतृत्व की एकजुटता और बीजेपी सरकार की खामियों के कारण सरकार परिवर्तन का पूरा समीकरण बन चुका है। जनादेश के कारण साफ़ तौर पर ऐसा लगता है कि राज्य बीजेपी शाखाओं द्वारा केंद्रीय नेतृत्व पर सीमा से ज़्यादा ज़िम्मेदारी डालना उसका परिणाम सामने आ रहा है। 2024 से पहले जहाँ यह भाजपा नेताओं के लिए जागने का समय है, वहीं दूसरी ओर कांग्रेस के लिए इसे एक अच्छी शुरुआत कहा जा सकता है। सूत्रों के हवाले से कांग्रेस को 136 के आसपास सीटें, बीजेपी की सीटें घटकर चौसठ, वहीं पूर्व मुख्यमंत्री एच डी कुमार स्वामी की पार्टी जेडीएस, जिसे किंग मेकर के रूप में बताया जा रहा था, उसे 20 सीटों से संतोष करना पड़ रहा है। कांग्रेस की इस जीत के पीछे कांग्रेस के द्वारा किए गए वादों जैसे मुफ़्त बस यात्रा, गैस सिलेंडर के अलावा कांग्रेस अध्यक्ष व खुद को धरतीपुत्र बताने वाले मल्लिकार्जुन खड़गे के प्रयास, जिसने डीके और सिद्धू गुट को एकजुट किया, उसका भी बहुत बड़ा योगदान बताया जा रहा है। वहीं दूसरी ओर भाजपा को नुकसान होने के पीछे कई कारण हैं, जिसमें पार्टी की गुटबाजी, ध्रुवीकरण का असफल प्रयास और पिछले चुनाव में जीते मंत्रियों, विधायकों व अन्य जनसेवकों द्वारा किए गए कार्यों से जनता का असंतुष्ट होना मुख्य वजह रही। इसके अतिरिक्त त्रिशंकु सरकार बनने के कारण प्रदेश में उपजी राजनीतिक अस्थिरता ने भी जनता को एक स्पष्ट बहुमत देने के लिए प्रेरित किया। इस कारण जहाँ जेडीएस को वोट प्रतिशत का नुकसान हुआ, वहीं भाजपा को सीटों का सीधा नुकसान हुआ है। एससी एसटी के वोटों के अतिरिक्त महिलाओं ने भी कांग्रेस को बढ़ चढ़कर वोट किया। जीत के बाद कांग्रेस से डीके शिवकुमार और सिद्धारमैया सीएम पद का चेहरा हो चुके हैं। संसदीय दल की बैठक के बाद कर्नाटक की जनता को सीएम मिल सकता है। हालाँकि बीजेपी के तथाकथित ऑपरेशन लोटस के कारण पहले से ही कांग्रेस ने होटल बुक करा लिए हैं और जीतने वाले विधायकों की सुरक्षा की पूरी तैयारी चल रही है। कई सीटों पर कांटे की टक्कर के बावजूद कांग्रेस की यह जीत वर्तमान भारतीय राजनीति में बदलाव की सूत्रधार हो सकती है। जैसा कि वर्तमान मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने कहा है, भाजपा को आंतरिक समीक्षा की ज़रूरत है। अगर ऐसा पार्टी करती है तो लोकसभा चुनाव में पार्टी वापसी कर सकती है। वहीं दूसरी ओर भाजपा यूपी चुनाव में प्रचंड बहुमत के साथ आगे बढ़ी है। कर्नाटक चुनाव की हार के बीच यह जीत दब गई है। हालाँकि यह जीत योगी आदित्यनाथ की बुनियाद को क्षेत्रीय और राष्ट्रीय राजनीति में मज़बूत अवश्य करेगी। वहीं पंजाब में लोकसभा उपचुनाव में जीत आम आदमी पार्टी को जलंधर सीट मिलने के बाद आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल और पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने संयुक्त रूप से मीडिया से कहा कि 14 महीने पुरानी सरकार को पंजाब की जनता ने अपना समर्थन देकर जो विश्वास जताया है, उसका परिणाम आगामी 2024 के लोकसभा चुनाव में देखने को मिलेगा।